बढ़ते आगे मध्यप्रदेश की भी बात कर लेते। मध्यप्रदेश में देखा जाए तो आज मानसून की एंट्री हो चुकी है। मौसम वैज्ञानिक के मुताबिक मानसून मंडला जिले से मध्यप्रदेश में आ गया है। मानसून बंगाल की खाड़ी से आया है। बता दें कि भोपाल में आने वाले समय में अगर देखा जाए तो मानसून आने में यहाँ पर समय लगेगा और अगले दो से तीन दिन में मानसून भोपाल पहुंच जाएगा। तो बंगाल की खाड़ी में लो प्रेशर एरिया बनने की संभावना है। जैसे जैसे ये आगे बढ़ेगा मानसून भी उसी स्पीड से आगे बढ़ता जाएगा। अगले चार दिन बारिश का अनुमान है। 28 जून तक हल्की से तेज बारिश हो सकती है। फिलहाल बंगाल की खाड़ी में साइक्लोनिक सर्कुलेशन बना हुआ है और आने वाले दिनों में ये पूरे मध्यप्रदेश में हल्की से मध्यम बारिश करवाएगा। तो कहीं कहीं गरज चमक के साथ भारी बारिश भी हो सकती है। पिछले साल मानसून ने मध्यप्रदेश में 16 जून को एंट्री दी थी और इस बार ये सात दिन लेट हुआ है। चलिए मध्यप्रदेश का हाल भी जान लेते हैं। दीपक हमारे सहयोगी इस वक्त लाइव जुड़ गए। दीपक, मध्यप्रदेश की बात की जाए तो यहाँ पर भी मानसून की एंट्री का इंतजार हालांकि खत्म हो गया है। अगर बात की जाए कि मानसून इस वक्त कहाँ पर एक्टिव है, इसकी जरा जानकारी दीजिए।
जी बता दूं रितु, अभी मानसून मध्यप्रदेश के मंडला क्षेत्र मतलब कह सकते हैं पूर्वी मध्यप्रदेश से प्रवेश कर रहा है और अभी पूर्वी और उसका असर देखने को मानसून का मिल रहा है और इसका मुख्य कारण है बे ऑफ बंगाल में बने कम दबाव के कारण यह लो प्रेशर और साइक्लोनिक सर्कुलेशन के कारण उसकी नमी युक्त जो हवाएं और उसका जो मॉइस्चर आ रहा है उससे मध्यप्रदेश में एक और पूर्वी और लगातार बारिश का दौर जारी है। वहीं यदि हम दक्षिणी और पश्चिमी मध्यप्रदेश की बात करते हैं तो इस ओर गुजरात और अरेबियन सी में बने हुए लो प्रेशर और साइक्लोनिक सर्कुलेशन का असर देखने से पूरा मध्यप्रदेश बारिश के आगोश में है और लगातार बारिश का दौर पूरे मध्यप्रदेश में जारी है। बीते दिनों की बात करते हैं, शुक्रवार को तो लगभग सात घंटे में डेढ़ इंच बारिश मध्यप्रदेश की राजधानी भोपाल में दर्ज की गई है। उसके अलावा मौसम विभाग ने अलग अलग क्षेत्र में येलो अलर्ट जारी किया है और आगामी दो दिनों के बाद मौसम विभाग ने पूरी तरीके से मध्यप्रदेश में मानसून की दस्तक की संभावना जताई है, जिसके बाद तेज बारिश होने की मध्यप्रदेश में संभावनाएं हैं और उसके बाद ऑरेंज और येलो अलर्ट जारी मौसम विभाग कर सकता है। और लोगों से अपील भी की है, यदि जहां पर ज्यादा थंडर स्टॉर्म हो, जहां पर बिजली गिरने की संभावना हो तो लोग घर से बाहर ना निकले, सुरक्षित स्थानों पर रहें और अपने सभी मवेशियों को भी सुरक्षित स्थानों पर रखें, क्योंकि लगातार अब धीरे धीरे मानसून मध्यप्रदेश में आगे बढ़ता जा रहा है और अभी पूर्वी मध्यप्रदेश से एंट्री ऋतु कर चुका है। जी।
तो चलिए, पूर्वी मध्यप्रदेश से मानसून ने दस्तक दे दी। अब धीरे धीरे ये आगे बढ़ रहा है और आने वाले कुछ दिनों तक मध्यप्रदेश में बारिश को लेकर यही हालात देखने को मिलेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया दीपक आपका जानकारी के लिए।